हेलो स्टूडेंट्स, हम पिछले वीडियोस में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर किए, जैसे कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट्स में हम लोग ने देखा set builder method, roster method and Venn diagrams, and हम लोग ने कुछ टाइप्स ऑफ सेट्स भी देखे। अब कुछ ये लास्ट टॉपिक है हमारा सेट्स का, जिसमें हम operation of sets देखने वाले। Let's study operation of sets. तो हम operation of sets में तीन टॉपिक्स कवर करेंगे। पहला है Complement, Union एंड इंटरसेक्शंस। तो पहला टॉपिक हम समझते हैं कि Complement क्या है। तो पहले हम रियल लाइफ से समझते हैं Complement क्या है। तो मैंने हमें हम प्रीवियस वीडियोस में हम एक एग्जांपल लिए थे। अगर क्लासरूम मेरा एक क्या है, यूनिवर्सल सेट्स है, तो हम लोग क्या हो गए, सबसेट्स। तो अगर मैं बोलूँ कि Complement of सेट, तो Complement मतलब क्या? तो अगर मैं एक सबसेट हूँ इस यूनिवर्सल सेट्स का, तो अगर मैं बोलूँ मेरा Complement क्या होगा, तो सिंपल सा है, Complement मतलब क्या, यूनिवर्सल सेट में से मुझे माइनस कर दो, तो जो बचेगा वो मेरा क्या होगा, Complement होगा। और भी अच्छे से समझते हैं Complement क्या है, इसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। तो पहले समझते हैं कि रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। The complement of set A, अगर बोला सेट ए का कोई Complement बताओ, तो उसको रिप्रेजेंट करते हैं it is denoted by A bar या ए डैश। याद रखना Complement कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। अगर कोई बोला ए का Complement क्या है, तो बोलेगा वो रिप्रेजेंटेशन ऑफ क्या, ए डैश। तो ए डैश हम डैश देख के समझ में आ जाना चाहिए ये मेरा क्या है, Complement है। एग्जाम्पल से समझते हैं, एक्स मेरा एक यूनिवर्सल सेट है जिसमें होल नंबर है लेस देन क्या, nine, zero one two three four five six seven eight, और दूसरा एक सेट है जिसमें है टू फोर सिक्स एट, और हमें बोला कि फाइंड ए Complement. देख सकते ए डैश, ए डैश मतलब ए Complement. बोला कि ए Complement क्या है, तो मैंने क्या बोला कि Complement कैसे फाइंड करते। Complement क्या होता है कि जो पूरे यूनिवर्सल सेट में से उस सेट को क्या कर दो, माइनस कर दो, तो हमारा क्या बचेगा, ए Complement. तो देख लेते, ये मेरा यूनिवर्सल सेट हो गया, ये मेरा क्या हो गया, ए सेट हो गया। अब मुझे क्या फाइंड करना है, ए Complement. तो ए Complement क्या होगा, जिसमें से यूनिवर्सल सेट में से ए को क्या कर दूँ, माइनस कर दूँ। तो ए सेट में क्या है, टू, तो टू को क्या कर दूँ मैं, माइनस फोर, फोर को क्या कर दूँ, कैंसिल, सिक्स, सिक्स को क्या कर दूँ, कैंसिल, एट, एट को क्या कर दूँ, कैंसिल। अब जो बचा वो मेरा क्या होगा, Complement सेट होगा। बस उसको क्या कर दूँ, रिप्रेजेंट। क्या क्या बचा मेरा, zero one three five and seven. तो ये मेरा क्या हो गया, Complement ऑफ सेट हो गया। अगर इसको हम लोग venn डायग्राम से समझे तो सिंपल है, हमें पता है कि यूनिवर्सल सेट को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, रेक्टेंगल से रिप्रेजेंट करते हैं। अगर इसके अंदर एक सेट है जिसका नाम क्या है, ए, इस सेट का नाम क्या है? ए। तो अगर मैं पूछूं बताओ पिक्टोरियल डायग्राम में बताओ ए Complement किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा? ए Complement, तो बोलेंगे ये मेरा यूनिवर्सल सेट है, ये मेरा ए सेट है। तो ए Complement क्या होगा? पूरे सेट में से ए को माइनस कर दो तो क्या बचेगा? तो मैं उसको सेडेड पार्ट से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। तो ये जो पार्ट होगा, ये जो पार्ट दिख रहा है तुम लोग को, ये पार्ट मेरा क्या होगा? ये पार्ट मेरा क्या होगा? ए Complement होगा। क्या होगा? ए Complement. अगर मैं इसको लिखूँ तो ये क्या होगा? ए Complement. तो ए Complement समझ में आया क्या है? ए कॉम्प्लीमेंट्स क्या है? पूरे यूनिवर्सल सेट में से किससे माइनस कर दो? मेरे ए सेट को माइनस कर दो। इसको मैंने सेट बिल्डर मेथड में भी रिप्रेजेंट किया है, तुम लोग देख सकते हो। It is defined as A equals to X, पता है एक मेरे एलिमेंट्स होते हैं, एक्स क्या कहाँ से बिलोंग करेंगे मेरे? यूनिवर्सल सेट। लेकिन एक्स ऐसे एलिमेंट्स होने चाहिए जो ए का एलिमेंट्स नहीं होना चाहिए। X does not belongs to A, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ए कॉम्प्लीमेंट्स। समझ में आया? तो हम लोग ने तीनों एग्जाम्पल्स में देखा, roster method, set builder method and Venn diagrams. अब हमारा सेकंड टॉपिक है, हमारा कुछ प्रॉपर्टीज है। अगर मैं तुम लोग को कुछ पूछूं, बताओ ए Complement का Complement क्या होगा? ए Complement का Complement, सोचो ए Complement का Complement ये वाला पार्ट होगा और उसका भी Complement ले रहा हूँ तो उसका पूरे यूनिवर्स में से ये अगर मैं सेडेड पार्ट माइनस कर दूँ तो क्या बचेगा? ए सेट। तो ए Complement का Complement क्या होगा? ए होगा। सिंपल है ना कि ये मेरा क्या है? यूनिवर्सल सेट है। तो पहले ए Complement फाइंड करेंगे, तो ए Complement क्या होगा? ये सेडेड पार्ट अभी हम लोग ने देखा, फिर बोला उसका भी Complement, तो ए Complement का भी Complement. तो अब हम लोग क्या करेंगे? यूनिवर्सल सेट में से Complement पार्ट माइनस करेंगे तो क्या बचेगा मेरा? ए सेट। तो फिर से हमारा क्या आ गया? ए सेट। तो ए Complement का Complement क्या होगा? ए सेट। अगर मैं बोलूँ इसका फाई नॉट मतलब, फाई मतलब नल सेट होता है, याद रखना ये फाई क्या होता है? नल सेट। नल सेट मतलब मेरे सेट में कोई भी एलिमेंट्स नहीं है, जीरो, मतलब जीरो भी एक एलिमेंट्स होता है। मतलब अगर मैं बोलूँ एन ऑफ कोई सेट ए है तो उसका मतलब फाई, मतलब उसमें कोई भी एलिमेंट नहीं है। अगर इसको कोई सेट में रिप्रेजेंट करे तो उसके अंदर कोई भी एलिमेंट्स नहीं है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Null set. नल सेट मतलब जीरो भी नहीं होता, क्योंकि अगर मैं इसके अंदर जीरो लिखूंगा तो भी वो क्या हो गया? एक एलिमेंट हो गया। नल सेट मतलब कुछ नहीं। समझ में आ रहा है? तो अगर नल सेट का मैं Complement लूँ तो क्या आएगा? तो ऑफकोर्स मैं पूरे में से किसी को माइनस नहीं कर रहा, तो क्या बच जाएगा मेरा? यूनिवर्सल सेट। अगर मैं यूनिवर्सल सेट में से कुछ नहीं माइनस कर रहा तो क्या बच जाएगा? यूनिवर्सल सेट। तो नल सेट का Complement क्या होगा? यूनिवर्सल सेट। समझ में आ रहा है? थर्ड होमवर्क है, तुम लोग बस बताओ एक्स मेरा यूनिवर्सल सेट होता है तो बताओ अगर मैं उसका Complement लूँ तो क्या आएगा, comments में बताओ। तो हम लोग ने देखा कॉम्प्लीमेंट्स क्या होता है, उसका रिप्रेजेंटेशन देखा। रिप्रेजेंटेशन में हम लोग ने एक बात मिस किया कि इसमें ए Complement को ए अपर पार्ट्स में हम लोग क्या लिखते हैं, सी। तो इसको भी इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, बट हम लोग मोस्टली ए डैश से ज़्यादा रिप्रेजेंट करते हैं। ये मोस्टली अगर आ गया तो पता होना चाहिए कि ए सी बी मेरा क्या होता है, ए कॉम्प्लीमेंट होता है। तो अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, क्या यूनियन ऑफ सेट। बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार हमें मिलने वाला है यूनियन, कॉम्प्लीमेंट एंड इंटरसेक्शंस, तो ध्यान से देखना। तो यूनियन ऑफ सेट्स क्या है, तो पहले समझते हैं यूनियन ऑफ सेट्स क्या। तो the union of set A and B, अगर मेरे पास दो सेट है ए एंड बी तो उसका यूनियन क्या होगा, is the set of all element which in A और इन बी। मेन है और, तो दो टर्म्स होता है, और होता है और एंड होता है। तो और कब यूज़ करते हैं हम लोग, कि हमें बताना है कि ए और बी का यूनियन क्या होगा, मतलब कि ऐसा जो ए में भी होना चाहिए और बी में भी होना चाहिए, और हमें पता है कि एलिमेंट्स रिपीट्स नहीं होते सेट्स के अंदर। तो हमें ए यूनियन बी अगर फाइंड करना है तो हम लोग कैसे फाइंड करेंगे, हम लोग एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे कि मैं बोलूँ ए मेरा क्या बोला है, ए इज़ अ, ए क्या है, x such that x is a prime number less than ten. तो बोलने की कोशिश कर रहा है क्या, अगर मैं इसको रोस्टर मेथड में लिखूँ तो क्या होगा, एक्स सच दैट एक्स मेरे एलिमेंट है, एक्स क्या होना चाहिए, प्राइम नंबर होना चाहिए जो लेस देन क्या होना चाहिए, टेन। तो प्राइम नंबर कौन कौन से जो लेस देन टेन होने चाहिए, तो हमें पता है वन क्या प्राइम नंबर है, नहीं, वन प्राइम नंबर नहीं है, one is neither be prime nor be composite. तो कहाँ से स्टार्ट होगा, टू से, टू थ्री फाइव सेवन, बस सेवन, क्योंकि nine is a not a prime number, क्योंकि नाइन थ्री के टेबल में आता है। प्राइम नंबर पता है ना क्या होता है, जो वन और खुद के टेबल में आए उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइम नंबर। ठीक है, बी क्या बोल रहा है, एक्स, बी मेरा एक ऐसा सेट है जैसे एक्स कोई एलिमेंट है, x belongs to natural number, x is a factor of eight. Factor of eight मतलब क्या, एट किस किस टेबल में आता है, तो देखते हैं एट किस किस टेबल में आता है। तो स्टार्टिंग से वन में आता है, यस। क्या टू में आता है, यस। थ्री में आता है, नहीं। फोर में आता है, हाँ आता है। फाइव में आता है, नहीं। सिक्स में आता है, नहीं। सेवन में आता है, नहीं। एट में आता है, यस। तो मतलब x is a factor, sir मैं x is a factor of eight, तो एट फैक्टर ऑफ एट मतलब एट किस किस टेबल में आता है, तो हम लोग ने अब क्या फाइंड करने बोला, ए यूनियन बी। ये हमने देखा कि रोस्टर मेथड में ये जो एग्जांपल्स लिखा है हम लोग ने रोस्टर मेथड में लिखा, हमें एक्चुअल फाइंड क्या करना था, ए यूनियन बी। तो रोस्टर मेथड से इजीली फाइंड कर सकते हैं, इसलिए मैंने जो सेट बिल्डर मेथड को किस में कन्वर्ट किया, रोस्टर मेथड में। अब हम लोग इसको किस में कन्वर्ट करेंगे, आ, क्या फाइंड करेंगे, ए यूनियन बी। तो हम लोग ने देखा यूनियन क्या है, अगर मुझे ए और बी का यूनियन फाइंड करना है वो कैसे है, set of all, set of all elements which in A और बी, मतलब सारे एलिमेंट जो ए में भी होने चाहिए और बी में भी होने चाहिए। तो और हमें पता है कि सेट्स में कभी भी एलिमेंट्स रिपीट नहीं होते, तो ऐसे भी एलिमेंट्स लिख दो जो ए में है और ऐसे एलिमेंट्स है जो बी में है, और जो कॉमन है उसको भी लिखना है, बट सिर्फ एक बार। तो सारे पहले मेरा सिंपल सा तरीका, पहले मैं बी को लिख देता हूँ पहले सारे टू थ्री फाइव सेवन। अब मैं किसके लिखूंगा, बी को लिखूंगा, लेकिन इतना याद रखना है रिपीट्स नहीं होने चाहिए। वन, क्या वन थे? नहीं, तो मैं वन को लिख सकता हूँ। टू, लेकिन टू ऑलरेडी मैं लिख चुका हूँ तो मैं दोबारा नहीं लिखूंगा क्योंकि मुझे पता है सेट्स में रिपीट नहीं होते। फोर, फोर था इसमें नहीं, तो फोर लिखूंगा मैं। क्या एट है? नहीं, तो एट लिखूंगा। तो ये मेरा क्या हो गया, ए यूनियन बी। तो ए यूनियन बी क्या है, जो ए में थे वो भी लिखा, जो बी में है वो भी लिखा, और जो कॉमन है वो भी लिखा मैंने। समझ में आ रहा है ये क्या था मेरा ए यूनियन बी। इसको अगर मैं पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन से समझूँ तो क्या होगा, मैं अगर बोलूँ एक मेरा यूनिवर्सल सेट है, इसमें दो सेट है ए और बी, तो बताना है इसमें ए यूनियन बी क्या होगा। तो ए यूनियन बी मतलब कॉमन पार्ट, तो अगर मुझे इसको स्टैंडर्ड पार्ट से रिप्रेजेंट करना है तो ये ए बी होना चाहिए और क्या होना चाहिए, बी। तो ये मेरा क्या हो गया, ये जो मैंने बनाया है ये मेरा क्या है, ए यूनियन बी। अगर ये मेरा यूनिवर्सल सेट है, ये जो शेडेड पार्ट रिप्रेजेंट कर रहा है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ए यूनियन बी, मतलब ए के भी एलिमेंट्स बी के भी एलिमेंट्स और जो कॉमन है उसको भी रिप्रेजेंट करना है। समझ में आ रहा है ये हमारा क्या है, ए यूनियन बी। जैसे हम लोग ने इसको सेट बिल्डर मेथड्स में भी रिप्रेजेंट किया, ए यूनियन बी अगर कैसे, अगर डिफाइन करना बोल दिया तो कैसे डिफाइन करेंगे, A union B equals to X, X में एलिमेंट्स है such that X belongs to A, X क्या होना चाहिए, ए से भी बिलोंग करना चाहिए और एक्स बिलोंग्स टू बी। ये मेरा क्या हो गया सेट बिल्डर मेथड्स में। तो हम लोग ने तीनों मेथड देख लिया, Venn diagrams, roster method and set builder method. अब हमारा थर्ड है क्या, इंटरसेक्शन ऑफ द सेट्स। अब इंटरसेक्शन ऑफ द सेट्स क्या है, इंटरसेक्शन नाम सजेस्ट कर रहा है कि इंटरसेक्शन मतलब क्या, कॉमन पार्ट की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है, कॉमन पार्ट। तो इसका पहले डेफिनेशन देख लेते हैं। The intersection of two set A and B, अगर दो सेट्स का मुझे क्या फाइंड करना है, इंटरसेक्शन फाइंड करना है ए और बी का, तो क्या होगा, is this set of all element, ऐसे set of all element which are both in A और ए एंड बी। इंपॉर्टेंट है इधर क्या, एंड, मतलब इंटरसेक्शन मतलब ऐसे एलिमेंट जो ए में होने चाहिए एंड बी में होने चाहिए। मतलब हम लोग किसकी बात करें, कॉमन एलिमेंट्स की बात करें जो ए में भी होने चाहिए और बी में भी होने चाहिए। इसको एग्जाम्पल से समझते हैं हम लोग। जैसे एक ए लिया है, ए इक्वल टू क्या है वन थ्री फाइव सेवन नाइन। एक बी सेट लिया है उसमें है one two three four five six, और फाइंड क्या करने बोला, ए इंटरसेक्शन बी। तो अगर बोला ए इंटरसेक्शन बी कितना होगा, तो हमें पता है इंटरसेक्शन मतलब कॉमन पार्ट जो ए में भी होना चाहिए और बी में भी होना चाहिए। क्या देखते हैं कॉमन, क्या वन इसमें है, वन है, हाँ वन दोनों में, तो ये मेरा इंटरसेक्शन कॉमन पार्ट है। थ्री है, थ्री है इसमें, हाँ है, इधर थ्री और इधर थ्री है, दोनों में होना चाहिए थ्री। क्या इसमें फाइव, इसमें फाइव है, यस, तो फाइव।
सेवन है इसमें, नहीं तो सेवन नहीं होगा, नाइन है, नहीं नाइन नहीं है, तो ये मेरे क्या हो गए, इंटरसेक्शन एलिमेंट्स। तो ये क्या हो गया मेरे इंटरसेक्शन एलिमेंट। अगर इसको मुझे वेन डायग्राम से समझना है तो अगर मैं क्या बनाऊँ, एक यूनिवर्सल सेट, इसमें दो सेट है ए और बी, ए और बी यूनिवर्सल सेट। तो अगर मैं बोलूँ शेडेड पार्ट से इसको रिप्रेजेंट करूँ इंटरसेक्शन पार्ट, तो ए और बी में कॉमन पार्ट कौन सा है, ये वाला जिसके अंदर दोनों आ रहे हैं। तुम लोग हम देख सकते हैं ये ए वाला भी पार्ट है और ये बी वाला पार्ट भी है। तो इसका मतलब क्या हो गया, ये मेरा क्या हो गया, अगर ये पूछूँ ये क्या है तो ए इंटरसेक्शन बी, ये मेरा कॉमन पार्ट है। अगर इसको हम लोग किससे समझे, रिप्रेजेंटेशन करने बोला अगर किससे, सेट बिल्डर मेथड से, तो देखेंगे ए इंटरसेक्शन बी क्या होगा, इस क्या होगा, एक्स मेरे एलिमेंट्स है, X element such that X belongs to A, मतलब एक्स ए से बिलोंग करना चाहिए। मेन इंपॉर्टेंट मैं बार बार बोल रहा हूँ क्या, एंड, एंड मतलब कॉमन के लिए यूज़ करते हैं, इसमें भी और इसमें भी, and X belongs to B. ये क्या हो गया मेरा intersection of the set in a set builder method. तो हम लोग ने थ्री टॉप मेन टॉपिक्स कवर किए, कॉम्प्लीमेंट्स, ये हमारा था क्या यूनियन ऑफ सेट, और ये हमारा क्या है इंटरसेक्शन ऑफ। तो इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है यूनियन फॉर और के लिए यूज़ होता है, याद रखना। इंटरसेक्शन किसके लिए यूज़ होता है, फॉर एंड के लिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक से हमें क्या करना है, फोकस करना है। जो हम लोग फ्यूचर्स लेक्चर्स में पढ़ने वाले हैं जैसे फंक्शंस, उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंस है हमारे कॉम्प्लीमेंट्स, यूनियंस एंड इंटरसेक्शंस। अगर आप लोग को कुछ डाउट्स है तो आप पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स में। अगर कोई एग्जांपल्स आपको नहीं समझ में आया तो आप जस्ट पिन करें तो हम आपको एक्सप्लेन कर देंगे। और भूल मत जाना इसका, अगर आप वीडियो देख रहे हो तो इसका पक्का आंसर देना, एक्स कॉम्प्लीमेंट का आंसर क्या होगा, write down in a comment box. हमें ये समझ में आएगा कि आपको कितना समझ में आ रहा है। आई थिंक आप लोग को सब क्लियर हो गया रहेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, हमें भी पता चले आपको कितना समझ में आ रहा है। Thank you.